ओम शान्ती आज 24 जून मातेश्वरी जी का स्मृती दिवस है। और आज के दिन यग्ये में मातेश्वरी जी दवारा उच्चारित मधूर महवाख्यों को सुनाया जाता है। तो आईए सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स। ग्यान स्वरूपा मम्मा ने कहा इस दुनिया को नाटक भी कहते, ड्रामा भी कहते और खेल भी। इस बेहद के नाटक का जो रच्यता हैं वे अभी डारेक्टर बन, खुद भी एक्ट कर रहा है और हमको यह सब बातें समझा रहे हैं कि कैसे नाटक की शिरुवात हुई और इसमें मुख्य एक्टर्स कौन कौन हैं। वासो में यह नाटक अभी पूरा होने पर हैं। वेह हद के नाटक तो दो तिन घंटे में पूरे हो जाते हैं लेकिन इसको पांच हजार वर्ष लगते हैं। यह सारा वृतांत गुद्धी में फिरते रहना चाहिए। बाप आए ही हैं हमारे कर्मों को उची क्वालिटी का बनाने। क्योंकि अगर बीज अच्छी क्वालिटी का होता है तो उसका फल भी अच्छा निकलता है। फिर मम्मा ने कहा आप सब जो भी पवित्रता को धारन कर अभी डारेक्टर के डारेक्शन्स पर चल रहे हो वेह स और फिर मातेश्वरी जीने एक और विशेस बात कही कि यह वो भारत है जिसका कभी सारी पृत्वी पर कंट्रोल था। अर्थात एक राज्य एक धर्म था। अब तो ऐसा नहीं रहा। इसलिए बाप फिर से इस पुरानी दुनिया का डिस्ट्रक्शन करके एक राज्य एक धर्म और वही नया भारत नई दुनिया बना रहे हैं। उस दुनिया में कोई दुख वरोग नहीं होगा, अकाले मृत्यू भी नहीं होगी। तो ऐसी लाइफ पाने के लिए खूब पुरुशार्थ करना चाहिए। और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से। ओम शांती। इस दुनिया को नाटक भी कहते हैं। ड्रामा कहो, नाटक कहो, खेल कहो, बात एक ही है। नाटक जो होता है वह एक ही कहानी होती है। उसमें बहुत बायपलार्स बीच में दिखाते हैं। लेकिन स्टोरी एक ही होती है। इसी तरह से यह बेहद वर्ल्ड ड्र इसको नाटक भी कहा जाता है जिसमें हम सब एक्टर्स हैं। अभी हम एक्टर्स हैं तो एक्टर्स को नाटक का पूरा पता होना चाहिए कि किस स्टोरी पर यह शुरू होता है। हमारा यह पार्ट कहां से शुरू हुआ और कहां तक पूरा होता है। फिर उसमें समय प्रती समय किस किस एक्टर्स का कैसे कैसे पार्ट होता है और उसका डारेक्टर क्रियेटर कौन है। और इस नाटक में हीरो हीरोईन पार्ट किसका है। इन सब बातुं का नौलेज होना चाहिए। खाली नाटक कहने से तो काम नहीं चलेगा। नाटक है तो नाटक के हम एक्टर्स भी है। अगर कोई ड्रामा का एक्टर है और हम उन से पूछें कि इसकी क्या स्टोरी है। यह कहां से शुरू होता है। कहां पूरा होता है। अगर वो कहे हमें मालूम नहीं है तो इसको क्या कहा जाएगा। कहेंगे इसको इतना भी पता नहीं है। कहता है मैं एक्टर हूँ। एक्टर को तो सब बातों की जानकारी होनी चाहिए ना। नाटक शुरू है तो उसका अंत भी जरूर होगा। ऐसे नहीं शुरू हुआ है तो चलता ही रहेगा तो इन सब चीजों को समझने का है इस बेहद के नाटक का जो रच्यता है वो जानता है कि किस तरह से इस नाटक की शुरुवात हुई इसमें मुख्ये मुख्ये एक्टर्स कौन है और सभी एक्टर्स में hero and heroine का part किसका है यह सब बातें बाप समझा रहे ह यह सब knowledge जो रोज क्लास में आते हैं और सुनते हैं वो समझ से हैं उन्हों को मालूम है कि इसका पहला director और creator कौन है creator कहेंगे supreme soul परम पिता परमात्म को लेकिन वह भी actor है उनकी acting कौन सी है director पन की वह एक ही बार आकर actor बनता है अभी director बन करके act कर रहा है वह कहते हैं इस नाटक की शुरुवात मैं करता हूं कैसे जो purified सत्यूगी दुनिया है जिसको नई दुनिया कहते हैं वह new world मैं create करता हूं अभी आप सब जो भी पवित्रता को धारन करके director के directions पर चल रहे हो वह सभी actors अभी purified बन रहे हैं फिर इनी actors के दवरा अनेक जन्मों का चक्र चलना है यह बाप ही समझाते हैं कि अभी पवित्र हुए मनुष्य दूसरे जन्म में देवताई kingdom में जाएंगे वह kingdom दो युग सुर्यवंशी चंद्रवंशी रूप में चलती हैं फिर वह सुर्यवंशी चंद्रवंशी actors का पार्ट जब पूरा होता है तब फिर थोड़ा नेचे गिरते हैं अथुआ वा मार्ग में आते हैं फिर दूसरे धर्मों का टर्ण आता है इब्राहिम, बुद्ध, फिर क्रिश्चन ये सभी धर्म सापक नंबरवार आ करके अपना धर्म सापन करते हैं तो देखो नाटक की स्टोरी कहां से शुरू हुई, कहां पूरी होती है उसके बीच में ये दूसरे दूसरे बाइपला व्रितांत बैट करके संजाते हैं, अभी यह नाटक पूरा होने पर है, वेह नाटक तो तीन घंटे में पूरा होता है, इसको 5000 वर्ष लगता है, बाकी उसमें थोड़े वर्ष हैं, बस अभी उसकी तयारी है, अभी यह नाटक पूरा हो करके फिर रिपीट होगा, तो एह स पारा वृतांत बुद्धी में होना चाहिए इसी को ज्यान कहा जाता है। अभी देखो बाप आकर के नया भारत नई दुनिया बना रहे हैं। भारत जब नया था तो इतनी बड़ी दुनिया नहीं थी। आज पुराना भारत है तो दुनिया भी पुरानी है। बाप आकर के भारत जो अविनाशी खंड हैं प्राचीन अपना देश हैं। अभी देश कहते हैं क्योंकि दूसरे देशों में यह भी एक टुकडा हो गया है। प्रन्तु वास्तों में सारी वर्ड, सारी प्रित्वी पर एक भारत का राज्य था जिसको कहा जाता था प्राची उस समय का भारत गाया हुआ है सोने की चिडिया। सारी प्रित्वी पर केवल भारत का ही कंट्रोल था। एक राज्य एक धर्म था। उस टाइम पूरा सुख था। अभी कहा है। इसलिए बाप कहते हैं इसका डिस्ट्रक्शन करके फिर एक राज्य एक धर्म और प्राचीन वही नया भारत नई दुनिया बनाता हूँ। समझा उस दुनिया में कोई दुख नहीं, कोई रोग नहीं, कोई अकाले मृत्यू नहीं, तो ऐसी लाइफ पाने के लिए पुरुशार्द करो। मुफ्त में थोड़े ही मिलेगी, कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी, बीज बो बोएंगे नहीं, तो पाएंगे कैसे। तो यह करम शेत्र है। इस शेत्र में करमों से बोना है। जो करम हम बोते हैं, वो फल पाते हैं। बाप करमों का बीज बोने का सिखला रहे हैं। जैसे खेती करना सिखलाते हैं ना, कैसे बीज डालो, कैसे उसकी संभाल करो, उसकी बाप आकरके हमारे को कर्म के खेत के लिए कर्मों को कैसे बोएं उसकी ट्रेनिंग दे रहे हैं कि अपने कर्मों को ऊच बनाओ अच्छे बीज डालो तो फल अच्छा मिलेगा। जब कर्म अच्छा होगा फिर जो बोएंगे उसका फल अच्छा मिलेगा अगर कर्म रूपी बीज में ताकत नहीं होगी कर्म बुरे बोएंगे तो फल क्या मिलेगा यह जो खा रहे हो फिर रो रहे हो जो खाते हो उसमें ही रो रहे हो दुख और अश्यान्ती है कुछ न जोगादी खिट-खिट होती ही रहती है, सब बाते मनुश्यों को दुखी करती है ना, इसलिए बाप कहते हैं, अभी तुम्हारे कर्म को मैं उची क्वालिटी का बनाता हूं, जैसे बीज भी उसी क्वालिटी का होगा, तो उस क्वालिटी को बोएंगे, तो उसका फल अच्छी क्वालिटी चाहिए ना, तो अभी बाप हमारे कर्म रूपी बीज को अच्छी क्वालिटी वाला बनाते हैं, तो वह स्रेष्ट क्वालिटी का बीज अगर बोएंगे, तो स्रेष्ट फल मिलेगा, तो अपने कर्मों का जो सीड बीज है, वह अच्छा बनाओ, और और फिर अच्छा बोना सीखो, तो ये सभी चीजों को समझ करके अभी अपना पुरिशार्थ करो, अच्छा अभी दो मिनट साइलेंस, साइलेंस का मतलब I am soul, first silence पीछे टोकी में आते हैं, अब बाप कहते हैं फिर चलो silence word, तो silence शांती अपना स्वधर में हैं, उस silence में चलने के लिए कहते हैं, इस देह का और देह सहित देह के संबंधों की, अभी अटेच्मेंट छोड़ो, उससे डिटैच हो जाओ, son of supreme soul, अब मुझे याद करो, और मेरे धाम में आ जाओ, तो अभी चलने का ध्यान रखो, अभी आने का नहीं ख्याल करो, अन्तमती सोगती, अभी क चरीर की भी अटेच्मेंट छोड़ दो, समझा, ऐसी अपनी धारना बनाने की है, अच्छा, अब बैठो साइलेंस में, चलते फिरते भी साइलेंस, बोलते भी साइलेंस, बोलते कैसे साइलेंस होती है, मालूम है, बोलते समय हमारा बुद्धी योग, अपने उसी I am soul, first pure soul, अथ्वा silent soul, यह याद रखना, बोलते समय हमारे में यह knowledge होना चाहिए, कि I am soul, इस organ से बोलते हैं, तो यह अपनी practice होनी चाहिए, जैसे हम इसका आधार लेकर के बोलते हैं, चलो अभी आँखों का आधार लेते हैं, देखते हैं, जिसकी जरूरत है, उसका आधार लेकर के क काम करूँ, ऐसे आधार लेकर काम करेंगे, तो बहुत खुशी रहेगी, फिर कोई बुरा काम भी नहीं होगा, अच्छा, ऐसे बाप दादा और मा के मीठे मीठे बहुत अच्छे, सदा silence की अनभूती करने वाले बच्चों के प्रती, याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप दादा और मीठी मम्मा को नमसे नमसे गुड मॉर्निंग, और अभी संदेशी के तन दवारा, ओलमाइटी पिता के उच्चारित महवाक्य, मातेश्वरी जी के प्रती, हे शिरोमनी राधे बेटी, तुम निश दिन मेरे सम दिव्य कारे में तत पर हो, अर्थात वैशनों शुद्ध स्वरूप हो, शुद्ध सेवा करती हो, इसलिए साक्षात मेरा स्वरूप हो, जो बच्ची अपने पिता के फुट स्टेप नहीं लेते, उन्हों से मैं क्योंकि बच्चा तो फिर पिता के समान अवश्य चाहिए, यह काईदा अभी सापन होता है, जो सत्युग त्रेता तक चलता है, वहाँ जैसा बाप वैसा बेटा, प्रन्तु द्वापर कलियुग में जैसा बाप वैसे बेटे नहीं होते, अभी बच्चे को बाप समान बढ का प्रिश्रम करना पड़ता है, मगर वहाँ तो नैच्रल ऐसा काईदा बना हुआ है, जैसा बाप वैसा बेटा, जो अनादी काईदा इस संगम समय पर इश्वर पिता प्रत्यक्ष होकर सापन करता है, दूसरा, मधूर माली की, मधूर मीठी, दिव्य पुरुशार्थी ब अभी वर्ड सोरंटी की चाबी सेकेंड में प्राप्त करना और कराना तुम्हारे हाथ में है, देखो अलमाइटी जो हरे एक जीव प्रानी का मालिक है, वो जब प्रैक्टिकल में इस करम शेत्र पर आया है, तब सारी स्रिष्टी हैप्पी हाउस बन जाती है, इस समय वही जीव प्राणियों का मालिक अव्यक्त रिती से स्रिष्टी को चला रहा है, लेकिन जब वह प्रत्यक्ष रूप में देह धारी बन, मालिक पन से करम शेत्र पर आता है, तब सत्युग त्रेता के समय सभी जीव प्राणी सुखी बन जाते हैं, वहां सच्च की दर्बार खु प्राप्त हो जाता है, इस समय सभी जीव प्राणियों को सुख का दान नहीं मिलता है, पुरुशार्थ ही प्रालब्द को खीचता है, जिनों का इश्वर से योग है, उनों को इश्वर दवारा संपूर्ण सुख का दान मिल जाता है, तीसरा, ओहो तुम वही शक्ती हो जो तो अपनी इश्वरिय ताकत का रंग दिखलाए, इस आसुरी दुनिया का विनाश कर दैवी दुनिया की सापना कर रही हो। फिर पीछे सभी शक्तियों की महिमा निकलती है। अभी वह ताकत तुम्हारे में भर रही है। तुम सदा अपने इश्वरिय बल और रुहाब के मर तबे में रहो तो सदा अपार खुशी रहेगी। नित्य हरशित मुख तुमको नशा होना चाहिए कि मैं कौन हूँ, किसका हूँ, हमारा कितना सोभाग्य है, कितना बड़ा पद है। अभी तुम पहले सल्फ का स्वराज्य प्राप्त करते हो, फिर सत्युग में यूराज बनेंगे। तो कितना नशा चाहिए। इस अपने भाग्य को देख खुशी में रहो, अपने लक को देखो, उससे कितनी लोटरी मिलती है। ओहो कितना स्रेश्ट तेरा लक जिस लक से वैकुन्ठ की लोटरी मिल जाती है। समझा लकियेस्ट दैवी फूल बच्ची। चोथी बात, इस सुहावने संगम समय पर सुयम निराकार परमात्मा ने साकार में आकर यह इश्वरिय फैक्टरी खोली है। जहां से कोई भी मनुष्य अपना विनाशी कखपंदे, अविनाशी ज्यान रत्न ले सकता है। यह अविनाशी ज्यान रत्नों की खरीदारी अती सुक्षम है, जिसको बुद्धी से खरीद करना है। यह कोई सुल वसु नहीं है, जो इन नैनों से देखने में आए, मगर अती महीन गुप्त छिपी हुई होने के कारण इनको कोई भी लूट नहीं सकता है। ऐसा सर्वत्तम ज्यान खजाना प्राप्त करने से अती निरसंक सुख दायक अवस्था रहती है। जब तक कोई ने यह अविनाशी ज्यान रत्न खरीद नहीं किया है, तब तक निश्चिन्त, बेफिक्र, निरसंकल्प रह नहीं सकता। इसलिए इन अविनाशी ज्यान रत्नों की कमाई कर अपने बुद्धी रूपी सुख्षम ती जोरी में धारन कर नित निश्चिन्त रहना है। विनाशी धन में तो सुख समाया हुआ है, और अविनाशी ज्यान धन में सुख समाया हुआ है। पांचवी बात, जैसे सूर्य सागर के जल को खीशता है, जो फिर उचे पाहडों पर बरसता है, वैसे यह भी डारेक्ट इश्वर दवारा वर्शा बरसती है, कहते हैं शिव की जटाओं से गंगा निकलती है, अभी इनके मुख कंवल दवारा ग्यान अमरित धारा बरस रही है, जिसको ही अविनाशी इश्वरिय धारा कहा जाता है, जिससे तुम भगीरत पुत्र पावन हो, अमर बन रहे हो, यह सिर्ताज बनाने की वंडर्फुल मंडली है, यहां जो भी नर और नारी आएंगे, वो सिर्ताज बन जाएंगे, दुनिया को भी मंडली कहा जाता है, मंडली अर्थात सान, अब यह मंडली कहां टिकी हुई है, ओम आकार में, अर्थात अहम स्वधर्म में, और सारी दुनिया स्वधर तुम शक्तियां फिर प्रकृती को भूल अपने सोधर्म में टिकी हुई हो छटी बात इस दुनिया में सभी मनुष्य निराकार इश्वर को याद करते हैं जिसे अपने नैनों से देखा भी नहीं है उस निराकार में उनों का इतना अती प्यार रहता है जो कहते हैं हे इश्वर अपने में मुझे लीन कर दो प्रन्तु कैसा वंडर है जो स्विम इश्वर जब साकार में प्रत्यक्ष हुआ है तब उनको पहचानते नहीं है इश्वर के बहुत प्यारे भक्त ऐसे कहते हैं जिधर देखता हूँ उधर तुम ही तुम हो भल वो देखते भी नहीं है प्रन्तु बुद्धी योग से यही महसूस करते हैं कि इश्वर सर्वत्र है लेकिन तुम अनुभव से कहते हो कि स्विम निराकार इश्वर प्रेक्टिकल साकार में यहां आये पधारा है अब सहज ही तुम मेरे से आकर मिल सकते हो प्रन्तु कई मेरे बच्चे भी साकार में प्रभू पिता को पहचानते नहीं है उन्हें निराकार अति मेठा लगता है प्रन्तु वे निराकार जो अभी साकार में प्रत्यक्ष है उसको अगर पहचान लेवे तो कितनी न प्राप्ति कर सकते हैं क्योंकि प्राप्ति तो फिर भी साकार से होग बाकी जो इश्वर को दूर निराकार समसे हैं और देखते हैं जिनों को कुछ प्राप्ति नहीं हैं वो है ठहरे भक्त उन्हें कोई ज्यान नहीं अब सकार प्रभु पिता को जानने वले ज्यानी बच्चे सर्व दैवी गुणों की खुश्बू से भरे हुए स्वीट फ्लावर अपने प्रभु पिता पर अपना जीवन ही चड़ा देते हैं जिससे उन्हें जन्म जन्मांत्र सम्पूर्ण देवताई दिव्य शोभनिक तन प्राप्त हो जाता है साथवा सेल्फ को जानने से ही तुम्हें राइट रोंग सत्य असत्य की परख आ गई है इस इश्वरिय ग्यान से टुथ जबान रहती है जिससे किसी का संग दोश चड़ नहीं सकता संग दोश की छाया उसके उपर पड़ती है जो खुद अग्यान व लिखत लिखवाते हैं मनुश्यों का बोल अन्टूथ निकलता है अगर टूथ होता तो उसके महवाक्ये पूजे जाते जैसे देखो डिवाइन फादर के टूथ महवाक्यों के शास्र बने हुए हैं जिनों का गायन और पूजन चलता है इनके टूथ सत्य महवाक्यों की ध करने से इश्वर ये क्वालिटी आ जाती है ना सिर्फ इतना मगर कोई तो पढ़ते पढ़ते श्रिक्रिश्न का ब्रह्मा का साक्षतकार भी पा लेते हैं ओहो, होली रिद्य कमल, होली हस कमल, होली नयन कमल बेटी राधे, तेरी सारी काया पलट, कमल फूलसम, कोमल कंचन बन गई है प्रन्तु पहले जब सोल कंचन बनती है, तब सारा तन कंचन प्योर बन जाता है जिस होली कमल तन में ही अती कशिश भरी हुई है, तुम अपने परमेश्वर पिता दवरा अज्यान तपत को बुझाए, ज्यान तेज को जगाए, अती शीतल रूप बन गई हो खुद शीतल रूप बन, फिर अन्य हमजीन्स को भी ऐसी सची शीतलता दान देने अर्थ, इस सुहावने संगम समय पर निमित बनी हुई हो तुम्हारे जड़ चित्रों दवरा भी सारी दुनिया को शीतलता और शांती का दान मिलता रहता है अभी तुम सारी स्रिष्टी को सल्वेशन में लाए, अन्त में अपना दिव्य तेज दिखाए, न्यू वेकुन्ठ गोल्डन गुल्षन में जाकर विश्राम करेंगी अच्छा, वरदान बाबा शब्द की चाबी से सर्व खजाने प्राप्त करने वाली भाग्यवान आत्मा भव चाहे और कुछ भी ग्यान के विसार को जान नहीं सकते, वह सुना नहीं सकते, लेकिन एक शब्द, बाबा दिल से माना और दिल से औरों को सुनाया, तो विशेस आत्मा बन गए दुनिया के आगे माहान आत्मा के स्वरूप में गायन योग्ये बन गए, क्योंकि एक बाबा शब्द, सर्व खजानों की वभाग्ये की चाबी है, चाबी लगाने की विधी है, दिल से जानना और मानना, दिल से कहो बाबा, तो खजाने सदा हाजिर है स्लोगन, बाप दद से स्ने है, तो स्ने में पुराने जहान को कुरबान कर दो, अच्छा ओम शान्ती, मम्मा के जीवन से जुड़ी कुछ ऐसी बातें, जिन्हें शायद बहुत कम भाई बहने ही जानते हैं, इसलिए कोई भी इस वीडियो को मिस ना करें कर दो, अच्छा